हाई गाईज वेलकम टू मैं चैनल आज की वीडियो होने वाली है एक स्किन केर रूटीन पे तो जिन लोगों की भी ओईली और एकने प्रोन स्किन है उन लोगों के लिए यह वीडियो होने वाली है तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ 5 SCA स्टेप्स विदा टिप्स जिनको आप फॉलो करके अपने स्किन को क्लियर एंड हेल्दी बना सकते हैं और यह लॉंग टम के लिए भी आपके स्किन को हेल्दी बनाएगी तो चलिए शिरू करते हैं आपको तीन बार तो फे तो नाइट में आपको नाइट में भी जरूर करना है फेश वास अन्ड विदा राइट फेश वास अन आपको चूह चूछ कना होगा कि आपके स्किन के लिए कौन सा सही फेश बार से उसी से आपको फेश प्ला अपना करना है मैं यहां पर यूज कर रही हूं, बिस फेश इस फॉरॉम मामा एर्थ विछ वज फॉर्स वीड टर्मरिक धॉमिनिसी सो यह विटमिन सी औंड टर्मरिक से बना हुआ है और पremरिक बोलों लोगों के लिए एक्रिक प्रॉन बोलों के लिए और एक्ने प्रोन सकीन यह 스र हम्रिक प्रृष फॉक्या माना जाता है यह बहुत ही अच्छा माना जाता है और सभी लोग जानते ही है कि टर्मरीक हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा होता है जैसा कि आप देख सकते हैं यह जेल बेस फेश वास है दन आपने कंदरना है अपने फेश को ड्राए और आपको हमेशा बहुत ज्यादा हाश ली नहें करना है इधन सौस्ट तरीके से करना है कि सेकंड स्टेप इस तु यूज़ टूनर क्या करता है आपकी स्किन के आपके पोर्स को टाइटन अप करता है आपके face को hydrate करता है और आपकी skin की pH level को भी maintain करता है तो मैं यहाँ पर use कर रही हूँ यह rose water rose water as a toner यह बहुत ही अच्छा वक करता है toner की तरह तो मैं इसको use कर रही हूँ और आपको 2 minutes नग वेट करना होगा कि यह आपकी skin में अच्छे से अब्जॉब हो जाए आफ्टर अप्लाइंग आट टोनर कितना नैच्छल सा ग्लू आ जाता है तो यूजा सीरम वैसे तो आप तीनी स्टेप फॉलो कर सकते हैं बट यह वाला भी स्टेप जरूरी है क्यों क्योंकि जो सीरम होता है जो हमाले स्किन पर जाते ओपर जाते हैं इस सीरम उ बहुत जाथा हैके क्लीन करता है यह इस स्किन करेक्ट फेस सीरम यह आपको एकने माक्स एन इसकार्स में भी बहुत ही हल्प करेगा तो यह यह इस टाइप का इदम बॉटरी फॉर्म में होता है यह आपके स्किन में जो भी एकने मार्क्स होंगे जो भी पिंपल होंगे जो भी पोर्स हैं आपके ब्लैमिशिस हैं यह सारी चीजों को ठीक करने में सीरम बहुत ही ज्यादा है फो स्टेप इस टू मॉस्टराइज दे और स्किन अंड सबसे जादा यह लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि हम तो ऑईली स्किन वाले हैं तो हमें मॉस्टराइजर की कोई जरूती नहीं है तो यह बिल्कुल भी गलत है हमेशा हमारी इस किन को मॉस्टर की जरूरत हमें होती है बट एक सही तरीके का मॉस्टराइजर को यूज करना ऐली फ्री मॉस्टराइजर को यूज करें जो तो आपको एक प्रॉपर वे में अपने आपके फेस को मॉस्टुराइज भी रखे और बहुत ज़ादा ओईल भी ना आने दे यहां पर यूज कर रही हूं दिस मामा अर्थ ओईल फ्री फेस मॉस्टुराइजर यह क्या करता है हमारे इस्किन पर एक्सेज ओईल आने नहीं देता है और हमारे फेस को मॉस्टुराइज भी रखता है फाइफ स्टेप इस्टु यूज संस्क्रीन रात में तो आप इसके बिना रह सकते हैं बट डे में यह आपको बिल्कुल भी आवाइड नहीं करनी है अपने स्किन को संदेज और यूवी ए यूवी वी से आपको प्रोटेक्ट करना जरूरी है जैसे कि हमें टैनिंग भी न सामा अर्थ अल्ट्रा हाइट इंडियन संस्क्रीन विदा कैरेट सीड अंड टर्मरिक विद एस्पी फिफ्टी प्लस-प्लस तो यह रहें फाइफ स्टेप्स विदा टिप्स जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपकी स्किन जो है हमेशा क्लियर अंड हल्दी रहेगी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आती है तो जरूर लाइक शेर सब्सक्राइब टू मैं चैनल थाइंक्स फर वाचिंग बाई गाईज